नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं शोभा। आए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा संसदीय दल की बैठक में पद्म पुरस्कार विजेताओं के साथ राज्य में कार्यक्रम आयोजित करने पर चर्चा। भाजपा आगामी 13 दिसंबर से 14 जनवरी तक उत्तर प्रदेश के काशी में प्रतिदिन आयोजित करेगी एक उत्सव। टीकाकरण अभियान के तहत अब तक लगाए गए 128 करोड़ 78 लाख से अधिक कोविड टीके। देश में पिछले 24 घंटे में कोविड के 6,822 मामले। अरुणाचल में एक नया मामला। लोअर दिबांग वैली के डीसी ने लोगों से कोविड दिशा निर्देशों के पालन की की अपील। अरुणाचल के पर्वतारोहियों की एक टीम ने पपुमपारे के मेंगियो से 30 किलोमीटर दूर 12,000 फुट की ऊंचाई पर स्थित लाल आने पर्वत चोटी की सफलतापूर्वक पूरी की ट्रेकिंग। युवाओं से ड्रग्स छोड़ने और ट्रेकिंग जैसे साहसिक खेलों से खुद को जोड़ने का किया आह्वान। भाजपा संसदीय दल की आज बैठक हुई, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित पार्टी के वरिष्ठ नेता शामिल हुए। बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत में संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि प्रधानमंत्री ने पद्म पुरस्कार विजेताओं के साथ कार्यक्रम आयोजित करने को कहा है। राज्यसभा के 12 सदस्यों को सदन से निष्कासित किए जाने के सवाल पर श्री जोशी ने बताया कि उन्हें निलंबित किए जाने के बारे में स्पष्ट बता दिया गया है। उन्होंने कहा कि इन सदस्यों ने जो कुछ भी किया है वह रिकॉर्ड में दर्ज है। श्री जोशी ने कहा कि अगर ये निलंबित सदस्य अभी भी माफी मांग लेते हैं तो उनका निलंबन रद्द कर दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री 14 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के काशी में पार्टी के जिला और मंडल अध्यक्षकों की एक बैठक में हिस्सा लेंगे।
दो तीन अच्छे उन्होंने कॉल दिया है, गिवन ए कॉल। एक तो संसद खेल स्पर्धा, सभी अपने अपने क्षेत्र में जो अभी खेल का माहौल भी, the sports atmosphere in the country, ये बहुत अच्छे बन रहे हैं।
और स्पोर्ट्स को बढ़ावा देना ही, स्पोर्ट्समैन को इंस्पिरेशन देना भी, एनकरेज करना भी संसदों का काम है। संसद तंदुरुस्त बाल स्पर्धा ये भी आयोजन करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने हम सबको आह्वान किया है। इसमें एक ही उनका मकसद था, उद्देश्य था, ये था कि पोषण अभियान जो सरकार चला रहे हैं उसके साथ ही साथ इस कार्यक्रम से पोषण अभियान में स्वयं संसद भाग लेना चाहिए और लोगों को इन्वॉल्व करना चाहिए, भागीदारी करना चाहिए। जो पद्मा अवार्ड मिला है, बहुत सामान्य नागरिक लेकिन बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को जो पद्मा अवार्ड मिला है, अगर अपने क्षेत्र में ऐसे पद्मा अवार्डीज है तो उनके लिए भी एक अच्छा, उनके साथ लाइव संपर्क।
भारतीय जनता पार्टी आगामी 13 दिसंबर से 14 जनवरी यानी मकर संक्रांति तक उत्तर प्रदेश के काशी में प्रतिदिन एक उत्सव का आयोजन करेगी। इन उत्सवों की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। इस बारे में जानकारी देते हुए केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता जी किशन रेड्डी तथा तरुण चुघ ने बताया कि इन उत्सवों का देश में इक्यावन हजार स्थानों पर सीधा प्रसारण किया जाएगा। उन्होंने बताया कि 13 दिसंबर की शाम से भाजपा सरकारों के सभी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्रियों का सम्मेलन शुरू होगा। ये सम्मेलन 14 दिसंबर को भी होगा और 15 दिसंबर को दर्शन के बाद सभी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री काशी से वापस लौटेंगे। 17 दिसंबर को काशी में देश भर के मेयरों का सम्मेलन होगा। 23 दिसंबर को देश के अलग-अलग प्रांतों से प्राकृतिक खेती, जैविक खेती करने वाले वैज्ञानिक और किसानों का सम्मेलन आयोजित किया जाएगा।
इस कार्यक्रम में भागीदारी करने के लिए प्रयास करें। इसलिए मैं देश के पूरे लोगों से अनुरोध करता हूँ, अपना अपना गांव में, अपना अपना शहर में, अपना अपना जिलों में, अपना अपना प्रांतों में जितने भी जगह हो सकता है पूरा कार्यक्रम टीवी के द्वारा देखिए और खुद अपना अपना मंदिरों में, मठों में साधुओं को बुलाकर उनका स्वागत करते हुए, उनका आशीर्वाद लेते हुए भगवान विश्व जो शिव जी का आशीर्वाद लेने के लिए सभी लोग मिलके एक भव्य कार्यक्रम जगह-जगह करने के लिए निर्णय किया है पार्टी ने। इसने सभी लोगों से मैं अनुरोध करता हूं, भारत सरकार के द्वारा भी ये कार्यक्रम एक कल्चर मिनिस्टर के नाते मैं भी स्वागत करता हूं, मैं अपील भी करता हूं, क्योंकि ये साल आज़ाद का अमृत महोत्सव का साल है। ऐसा कार्यक्रम करना हमारा जिम्मेदारी है। आज आज़ाद का अमृत, अमृत महोत्सव के संदर्भ में अलग-अलग कार्यक्रम आने वाले दिन में भी देश में विकास का कार्यक्रम, देश का संस्कृति का रक्षा करने का कार्यक्रम, देश का संस्कृति का प्रिजर्व करने का कार्यक्रम, जो अनसंग हीरो से देश के आज़ाद के लिए लड़े हैं, सभी अनसंग हीरो का हिस्ट्री भी दुनिया के सामने, देश के नौजवानों के सामने लाने का कार्यक्रम भारत सरकार के द्वारा, सामाजिक संस्थाओं के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, मीडिया के द्वारा। आज मैं धन्यवाद भी देना चाहता हूँ अलग-अलग मीडिया भी इस आजाद अमृत महोत्सव का भी।
राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक 128 करोड़ 78 लाख से अधिक टीके कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। वर्तमान में करीब पंचानवे हजार रोगियों का इलाज चल रहा है। ये संख्या पाँच सौ चौवन दिनों में सबसे कम है। पिछले 24 घंटों के दौरान 10,000 से अधिक लोग कोविड संक्रमण से स्वस्थ हुए और 6,822 नए मामलों की पुष्टि हुई। अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोविड का एक नया मामला सामने आया और 2 रोगी स्वस्थ हुए। राज्य में कोविड के सक्रिय मामलों की संख्या 35 है और रिकवरी दर निन्यानवे दशमलव चार तीन प्रतिशत है। सोमवार को कोरोना जांच के लिए राज्य भर से 320 सैंपल एकत्र किए गए। अब तक कुल चौदह लाख चौबीस हजार छह सौ इकतालीस लोगों को टीके लगाए जा चुके हैं, जिसमें से छह लाख बाईस हजार तीन सौ चौवन लाभार्थियों कोविड वैक्सीन की दोनों डोज लगाई जा चुकी है। दिबांग वैली जिला उपायुक्त के एन दामो ने कहा है कि देश के कुछ राज्यों में कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संक्रमण के मामले दर्ज किए जाने के बाद जिले में पूरी सतर्कता बरती जा रही है और कोविड नाइन्टीन निगरानी समिति गठित की गई है।
जनों को अभी हम लोग जो काफ़ी दुखद का बात है, इनके घर वालों से संपर्क कर रहे हैं, इसको कुछ फॉर्मेलिटीज़ है, फॉर्म फिलअप करना है, तो गवर्नमेंट इसके लिए कुछ राशि जो है आ, मदद के तौर पर दिया जा रहा है। तो जितने भी बीरीफ्ड फैमिली है, हम बहुत दुखद के साथ हम उनको सूचित करना चाहेंगे कि एक फॉर्म है, वो फॉर्म फिलअप करना होगा और आपका बैंक डिटेल्स देना होगा, आ, साथ ही डेथ सर्टिफिकेट और डॉक्टर का रिपोर्ट, ये तीन चीज़ चाहिए। तो ये चीज़ जल्दी से जल्दी आ, हमें सबमिट करें। वैसे हमारा जो डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट ऑफिसर है, इसके ऊपर ज़ोर शोर से अभी लगा हुआ है। रोइंग जो है एक बहुत बड़ा ट्रांजिट पॉइंट है, तो अनिनी में जाने वाले जितने भी मिलिट्री है, इंडियन आर्मी है, पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, बीआरओ के जो पर्सनल्स हैं, इनका लेबर्स हैं, बाकी एनएचआईडीसीएल के ऑफिसर्स है, स्टाफ है, जो बाहर स्टेट से आते हैं। तो इसी के कारण ना हमारा रोइंग जो है काफ़ी सेंसिटिव है और बहुत ही ये खतरा है। इसलिए अभी नया वेरिएंट जो ओमिक्रॉन जो इंडिया में भी दस्तक दे चुका है, इसके लिए हम सब जो है बहुत ही सतर्क रहना होगा, हम बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा और हम जो है जितना ज़्यादा हो सके अभी भी जो एसओपी दिया गया है उसको पालन करना होगा। अब इस वायरन, नया वायरन का रोकथाम के लिए गाइडलाइंस बहुत जल्दी गवर्नमेंट से आएगा होगा। अभी तक तो गवर्नमेंट से गाइडलाइंस तो नहीं आया, लेकिन गाइडलाइंस का इंतज़ार ना करते हुए हम सब अभी से सतर्क होना बहुत ज़रूरी है। अभी हम बहुत जल्दी डिस्ट्रिक्ट स्टीयरिंग कमेटी एक मीटिंग बैठाएगा।
केंद्रीय खेल और युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि मणिपुर में खेल विश्वविद्यालय का निर्माण कार्य जल्द ही पूरा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि कोविड के कारण इसमें देरी हुई। श्री ठाकुर ने कहा कि इस वर्ष ओलंपिक और पैरा ओलंपिक में भारत ने बहुत से पदक जीते हैं। लोकसभा में एक प्रश्न के उत्तर में उन्होंने कहा कि मिशन ओलंपिक सेल खिलाड़ियों का चयन कर उन्हें प्रशिक्षित करेगा। अमृतसर में एक खेल अकादमी बनाने की योजना पर किए गए एक सवाल के जवाब में श्री ठाकुर ने कहा कि खेल राज्य का विषय है। उन्होंने कहा कि खेलो इंडिया योजना के तहत राष्ट्रीय और राज्य खेल अकादमियों को मान्यता दी जाती है और मंत्रालय खेलो इंडिया एथलीटों के प्रशिक्षण के लिए वित्तीय सहायता देता है। श्री ठाकुर ने कहा कि अब तक देश भर में कुल दो सौ सैंतीस खेल अकादमियों का मान्यता दी जा चुकी है। सशस्त्र सेना झंडा दिवस आज देश भर में मनाया जा रहा है। उन्नीस सौ उनचास से ही हर साल सात दिसंबर को देश की रक्षा के लिए शहीद होने वाले जवानों को सम्मान देने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। इस दिन लोग सशस्त्र सेना कर्मियों के कल्याण के लिए चंदा इकट्ठा करते हैं। झंडा दिवस पर इकट्ठा किया गया धन सेना के सेवारत और भूतपूर्व सैनिकों के कल्याण के लिए इस्तेमाल किया जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू, राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा और मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस के अवसर पर सुरक्षा बलों के अनुकरणीय योगदान की सराहना की है। ईटानगर स्थित राजभवन में राज्यपाल के सचिव बॉस्को बी एफ जॉर्ज के नेतृत्व में राजभवन के अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया और इस अवसर पर शहीदों और देश की सीमा पर डटे सैनिकों को याद किया। अरुणाचल प्रदेश के पर्वतारोहियों और युवाओं की एक टीम पापुमपारे जिले के मेंगियो सर्कल से करीब 30 किलोमीटर दूर 12,300 फुट की ऊंचाई पर स्थित लाल आने पर्वत चोटी की ट्रैकिंग सफलतापूर्वक पूरी कर सोमवार को वापस ईटानगर लौट आई। पर्वतारोहियों ने चार दिनों में यह ट्रैकिंग अभियान पूरा किया। इस ट्रैकिंग टीम में राज्य की जानी मानी पर्वतारोही अंशु जमसेनपा और तागित सोरांग सहित कई अन्य युवा शामिल थे। लाल आने पापुमपारे जिले की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, जहां एडवेंचर टूरिज्म की असीम संभावनाएं हैं। इस ट्रैकिंग के दौरान पर्वतारोहियों ने युवाओं से ड्रग्स का सेवन छोड़ने और ट्रैकिंग जैसे साहसिक खेलों से खुद को जोड़ने का आह्वान किया।
लोग के लिए जो हम लोग अरुणाचल स्टेट में जो एडिक्शन में पड़ा हुआ है वो लोग के लिए लाली आने का टॉप में हम लोग यहाँ से अवेयरनेस मैसेज देता है कि आप ट्रैकिंग में जोड़िए और एडिक्शन को छोड़िए, ड्रग्स में जो पड़ा हुआ है वो लोग आगे आइए, ट्रैकिंग नेचर का साथ एंजॉय कीजिए। Trekking expedition at Lali Ane mountain peak Mengio. तो डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म हम लोग का अंदर में हम लोग आज ट्रैकिंग एक्सपीडिशन या कंप्लीट किया है लाली आने टॉप में। सब यहाँ में बस ये ऑफिशियली हम लोग ट्रैकिंग एक्सपीडिशन किया है डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म का तरफ से। तो ये फ्यूचर में बहुत टूरिस्ट हॉटस्पॉट होगा, या में कोई भी ट्रैकिंग के लिए आ सकता है। स्पेशली ये बेस्ट स्टेट कैपिटल का सबसे नियरेस्ट टूरिस्ट हॉटस्पॉट होगा ये ट्रैकिंग का। इतना twelve thousand, twelve thousand three hundred something में फीट है हम लोग का ये लाली आने जो। तो यहाँ में कोई भी हाइट ट्रैकिंग के लिए आ सकता है यहाँ में।
ईस्ट सियांग जिले के निगलोक में स्थित सैनिक स्कूल के कैडेट्स ने कल एडवांस लैंडिंग ग्राउंड पासीघाट और अरुणाचल प्रदेश एनसीसी बटालियन मुख्यालय का भ्रमण किया। सैनिक स्कूल के प्रिंसिपल कमांडर प्रवीण कुमार पोला के नेतृत्व में स्कूल के सभी कैडेट्स, शिक्षकों और अन्य कर्मियों ने एडवांस लैंडिंग ग्राउंड की उपयोगिता की जानकारी ली। इस शैक्षणिक भ्रमण का उद्देश्य कैडेट्स को एनसीसी में दिए जाने वाले प्रशिक्षण और राष्ट्र निर्माण में एनसीसी के योगदान के बारे में उन्हें जागरूक करना है। इस अवसर पर एनसीसी के अरुणाचल प्रदेश बटालियन के commanding officer M S Nijjar ने कैडेट्स से अनुशासन, देशभक्ति, सकारात्मक दृष्टिकोण और अच्छी आदतों को अपनाने का आह्वान किया।
Sainik School East Siang Niglok has formally joined, uh, NCC with us, 22 AP NCC Battalion Pasighat, under the able initiative of present principal, Commander Praveen. We are very happy that to start with the first batch of the cadets. Today, the first batch, 9th class of uh, Sainik School, has visited the battalion location and I briefed them and welcomed them to the folds of NCC. I am very sure that with the Sainik School, the NCC Association, both the training, the
mission शिक्षा पायलट प्रोजेक्ट के तहत सेप्पा एजुकेशन ब्लॉक के शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। जिला मुख्यालय सेप्पा में आयोजित इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में शिक्षकों को नई शिक्षा नीति 2020, टीचिंग एड्स, डिजिटल माध्यमों के उपयोग से बच्चों के लिए लर्निंग प्रक्रिया को रोचक और आसान बनाने सहित विभिन्न विषयों का प्रशिक्षण दिया गया।
राजधानी ईटानगर के राजकीय माध्यमिक विद्यालय जोलांग में आज ग्रामीणों के लिए ऊर्जा संरक्षण विषय पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। ऊर्जा संरक्षण सप्ताह के तहत आयोजित इस ऊर्जा संरक्षण जागरूकता कार्यक्रम में Arunachal Pradesh energy development authority APEDA के अधिकारियों ने लोगों से कम ऊर्जा के खपत वाले एलईडी उपकरणों का उपयोग करने और बिना किसी कारण के बल्ब या अन्य इलेक्ट्रिकल उपकरणों को ऑन न रखने की अपील की। राजीव गांधी विश्वविद्यालय के कुलपति कुलपति प्रोफेसर साकेत कुशवाहा ने लोगों से दिव्यांगजनों, गरीब और कमजोर वर्ग के बच्चों की शिक्षा में योगदान देने की अपील की है। आज ईटानगर के चिंपू में स्थित दोनी पोलो मिशन मूक बघीर स्कूल में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस के समापन समारोह को संबोधित करते हुए श्री कुशवाहा ने कहा कि दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण के लिए उन्हें अच्छी शिक्षा और उनका कौशल विकास महत्वपूर्ण है। इस अवसर पर विद्यालय के संस्थापक पूर्व मुख्यमंत्री गेगोंग आपांग सहित कई गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार-बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो जरूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बताते कि आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD News Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।